हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Snapchat Ki Photo और वीडियो को Facebook पर डायरेक्ट शेयर कैसे करें। हाँ फ्रेंड्स, आप अपनी Snapchat की जो भी फ़ोटो है और वीडियो है उसको Facebook पर डायरेक्ट शेयर कर सकते हो। तो वो कैसे करते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर लीजिए और SUBSCRIBE करने के बाद ऑल के बटन पर क्लिक कर दीजिए। आइए फ्रेंड्स चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, प्ले स्टोर पर जाना है और प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको यहाँ पर सबसे पहले Snapchat को अपडेट कर लेना है। Snapchat को अपडेट करने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है मैं आपको बता दूँ। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर Facebook, जो भी Facebook अकाउंट पर आपको Snapchat Ki Photo को और वीडियो को शेयर करना है वो Facebook अकाउंट आपका ये फ़ोन में लॉगिन होना चाहिए। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये मेरा Facebook का अकाउंट है और यहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है, यानी कि आपके Facebook अकाउंट, Facebook में आपका अकाउंट लॉगिन होना चाहिए। उसके बाद फ्रेंड्स आपको कैसे शेयर करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको सबसे पहले Snapchat को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने Snapchat को ओपन कर लिया है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको डायरेक्ट फ़ोटो को क्लिक कर सकते हो और डायरेक्ट यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैं इस वाले फ़ोटो को यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मैं इसको एडिट भी कर सकता हूँ, फ्रंट कैमरे से भी यहाँ पर फ़ोटो को क्लिक कर सकता हूँ, वीडियो शूट कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको सेंड टू पर क्लिक कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मुझे डायरेक्ट कोई भी यहाँ पर Facebook पर शेयर करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इसको यहाँ से सेव कर लेना है। सेव करने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ से आपको ये जो स्क्रीन दिख रही है उसको नीचे से यहाँ पर ऊपर कर लेना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये हमारा फोटो हमने अभी क्लिक किया वो यहाँ पर आ चुका है। अब यहाँ पर सबसे पहले इसको आपको जो भी फोटो और वीडियो को आप Snapchat से Facebook पर शेयर करना चाहते हो उसको सबसे पहले आपको सेव कर लेना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये हमारा फोटो यहाँ पर सेव हो चुका है। यहाँ पर मैंने ऑलरेडी कई सारे फोटोज़ को यहाँ पर सेव किया हुआ है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैं इस वाले फ़ोटो को यहाँ पर Facebook पर शेयर करना चाहता हूँ, Facebook पर डालना चाहता हूँ। तो उसके लिए मुझे यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले इस वाले फ़ोटो को यहाँ पर ये जो एरो दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मुझे Facebook का ऑप्शन मिल चुका है। यहाँ पर Facebook का लोगो दिख रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हो Facebook news feed, Facebook set as profile, Facebook your group, Facebook your story. तो यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको जहाँ पर भी शेयर करना है, Facebook फीड में, Facebook की प्रोफाइल में आपको ये फ़ोटो को लगाना है या तो फिर Facebook की स्टोरी में लगाना चाहते हो तो यहाँ पर उस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये आपका फ़ोटो डायरेक्ट Facebook की स्टोरी में आ चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से आप इसको एडिट कर सकते हो, स्टिकर लगा सकते हो, ड्रॉ करना चाहते हो ड्रॉ कर सकते हो, इफेक्ट लगाना चाहते हो इफेक्ट लगा सकते हो, म्यूजिक लगा सकते हो। उसके बाद शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप यहाँ पर इजीली अपना जो भी Facebook का फ़ोटो है, यहाँ पर इंस्टाग्राम और यहाँ पर आपने जो भी Snapchat से जो भी फ़ोटो को यहाँ पर डायरेक्ट Facebook की स्टोरी में लगाना चाहते हो वो आप यहाँ से डायरेक्ट लगा सकते हो। तो आपको क्या करना है, Snapchat Ki Photo है उसको यहाँ पर इस वाले एरो पर क्लिक करना है, Facebook पर Facebook पर जाना है, यहाँ पर स्टोरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करके जस्ट वन के करके यहाँ पर शेयर कर देना है। अब हम यहाँ पर Facebook पर चले जाते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैं Facebook पर आ चुका हूँ। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये मेरा फ़ोटो Snapchat से डायरेक्ट Facebook की स्टोरी में लग चुका है। यानी कि इजीली Snapchat का जो भी फ़ोटो है और वीडियो है वो मैं इजीली यहाँ पर Facebook की स्टोरी में यहाँ पर मैं लगा सकता हूँ। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपनी Snapchat की जो भी फ़ोटो और वीडियो है उसको Facebook पर डायरेक्ट शेयर कर सकते हो। तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर लीजिए। फिर मिलता है हमारे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।